धन्यवाद अदर जी, हालागि हमारी पार्टी का समय नहीं था, बावजुद इससे आपने समय दिया, रेल बजट पे बोलने के लिए, उसके लिए मैं आपका बहुत हिर्दे से धन्यवाद हूँ. अदर जी, बहुत सारे साथियों ने बड़ी जिम्मेदारी की बात कई, जनरल बोगी बढ़ाने से लेके, सफाई से लेके, उन सभी चीजों के साथ अपने को जोडते हुए हैं, चूकि अदर जी, मैं आजंगबर संसदी छेतर से बिरवाच्चत होके आया हूँ, आजंगबर एक से एक महान लोगों की सरजमी रही है, अदर जी, आजंगड छेतर, अलग अलग बेवित्ताओं से भरा हुआ है, आजंगड के लोगों को जहां रोजगार के लिए मुंबई जाना पड़ता है, वहीं सिच्छात लिए आजंगड के लोगों को इलहाबाद और प्रियाग पहले आजंगड से मुंबई एक रेल चलती थी, जो करोना काल से बन चल लई है, हमारा अन्रोध है कि उस रेल को न केवल वो सबताइक थी, उस रेल को हर दिन के लिए सुरू किया जाए, बलकि साथी साथ आजंगड से लखनव, आजंगड से इलहाबाद, जहां पे इंटर जरिया, कैफिया ट्रेन है, और कैफिया ट्रेन के में बैठने का टाइम तो सुनिश्चित है, लेकिन कब पहुचेंगे इस बात की कोई भी मिदारी और गारंटी नहीं है, इसे मंत्री जी मैं आप से अनोत करूँगा, कि आजंगड से दिल्ली के लिए एक नई रेल लाइन नई रेल वे, रेल ट्रेन शुरू करने की करपा करें, मैंने जनरल बड़ेट की चर्चा में भी जिक्र किया था, आजंगड से, बनारा से, बायां आजंगड गोरखपुर तक, नई रेल लाइन का बड़ा डोड परचार किया गया अद्धजी, हमसे पूर सांसर्थ ने बह जी और फंड अभी बाकी है, मैं उमीद करता हूँ कि आप इसको जरूर ध्यान देंगे, साथी साथ अद्धजी, आजम गड में जहाना गंसे सठियाओं के बीच, रेल वे ओवर वीज न होने की वज़े से घंटों जाम लगता है, इसी तरह से दो जगे औरें, कुटवा, म अद्धजी, कि उत्तरपदेश की तीन बिविन लोकस्वाओं का मैंने प्रदिन्दु करने का मुझे मौका मिला, और वो तीनों ही छेत, सद्धे नेता जी की करम भूमी रहे, सवर्गी सरद यादव जी की करम भूमी रहे, मानि अखलेस यादव जी की करम भूमी रहे, इन मैंपुली से एटा, कासगंज, होते हुए बदाईउ, बदाईउ से संबल होते हैं गजरौला तक, नई रेल लाइन की घोशना की गई थी मानी मंत्री जी, मानी लालू जी के समय, और आज तक उसकी घोशना पर कभी सर्बे भी नहीं हुआ, इसे मेरा रोध है, वो पुरान दस साल से ये भी बैठे हैं, चुकि हमारी पार्टी के पास समय कम है, इसलिए हम उसको ज्यादा लंबा नहीं कहेंगे, दूसरा मेंपुरी से, गोशना उन्होंने की ती, तो पुरा करना इनकी भी जिम्मेदारी है, अधरजी विभाग नहीं बदल गया है, भारत सरकार की जिम्मेदारी है, आज यो ये मंतिजी घोशना करेंगे, अगले मंतिजी की जिम्मेदारी बनेगी, अगले मंतिजी की जिम्मेदारी बनेगी, अरे दस साल का हिसाब दे दो, अरे दस साल का हिसाब दे दो, अरे मेरे पास समय काम है, उसका दूर्पियोंग ना करो, अधर ज लिए एक रेल लाइनों की सत रेल वे ट्रेनों की सत जरूवत है मानी मंत्री जी पांच में नंबर की आपकी किनोमी आ गई आपके पूर जो हमारे सदस्स है निसिकान जी आपके हिसाब से तो सब कुछ बदल गया रेल में अरे कुछ तो दे दो कि केवल उधर के लिए सब कु आना है प्रदान मंत्री जी की बात को सभी सावित करना है तो मानी मंत्री जी यह जो मांगे हमने रखी है आजमगर लोग सभा के लिए रखी मैंपरी के लिए रखी आजमगर के लिए बदाईं के लिए रखी संभल के लिए रखी एटा के लिए रखी इन सभी को पूरी कर कि ये मंत्री जी और नहीं कर सकते हैं तो कम से कम इस सदन के अंदर तो सब का साहल सब कि मानूया ध्यक्षी कि आपने मुझे रेझ बजट पर बोलने का मौका दिया मैं ऑन्या प्रधानि मंत्री जी और मानिया रेल मंत्री जी को बहुत बहुत लाइट जाए आगे बीच में छूट गया तो धन्यवाद अद्य जी मैं कहता हूं कि जो मांगे की हैं तीनों ही छेत्रों की उत्तर प्रदेश की जनता की उसको मानि मंत्री जी पार्टी से उपर उठकर सब के साथ और विकास के लिए पूरा कर दें आपकी बहुत बहुत महरवानी होगी नहीं तो ये नारा बंद करो बहुत बहुत धन्यवाद